हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपके अपने channel magnet brains hindi medium में, जहां पर मिलता है आपको complete school education free of cost. तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे physics सब्जेक्ट के साथ, और इन दिनों हम साथ मिलकर के डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर नंबर 7 जो कि है गुरुत्वाकर्षण। और इस चैप्टर में हमने इनिशियल बेसिस पे देखा कि कोई भी दो पिंड, कोई भी दो द्रव्यमान जिनके बीच में एक आकर्षण बल का अनुभव होता है, उसी को हमने गुरुत्वाकर्षण बल कहा। अब बारी ये आ चुकी है कि वो जो दो द्रव्यमान थे उन द्रव्यमानों का माप दो अलग-अलग तरीके से की जाती है। एक होते हैं कौन से, तो जड़त्वीय द्रव्यमान, और एक होते हैं कौन से, गुरुत्वीय द्रव्यमान। तो इस सेशन में हम करने वाले हैं इन्हीं द्रव्यमानों की चर्चा, मतलब जड़त्वीय द्रव्यमान और गुरुत्वीय द्रव्यमान। देखने वाले हैं ये किस तरीके से सिमिलर है या फिर इनमें क्या डिफरेंसेस है, भाई क्यों अलग-अलग कर रहे हैं इनको। तो चलिए हम इस सेशन की शुरुआत कर लेते हैं, क्योंकि ये सेशन इक्वली इंपॉर्टेंट है, चाहे आप जेई एस्पिरेंट हो या फिर आप नीट एस्पिरेंट हो या फिर आप सीयूईटी की प्रिपरेशन करें या फिर अपने बोर्ड एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करें, भाई हर जगह पे ये इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं हमारे सेशन को एंड देखते हैं सबसे पहले जड़त्वीय एवं गुरुत्वीय द्रव्यमान के पहले कि द्रव्यमान क्या होता है। तो द्रव्यमान, जैसा कि मुझे पता है कि पदार्थ की जो मात्रा होती है उसी को द्रव्यमान कहते हैं। ऐसा क्या? हाँ, मतलब अगर एक मैंने ऐसा ब्लॉक लिया, ऐसा ब्लॉक, ये ब्लॉक है किसका, तो मैं कहता हूं ये ब्लॉक है रुई का या फिर फोम कह लो। ये किसका ब्लॉक है भैया? फोम का गद्दा। और ये एक और ब्लॉक है, सेम डायमेंशन का ब्लॉक है, और ये वाला ब्लॉक है भैया लोहे का। तो एक तरफ लोहा हो गया और एक तरफ फोम हो गया। क्या लगता है आपको किसको बनाने में ज्यादा अमाउंट ऑफ मैटर लगा होगा, है ना, किसको बनाने में ज्यादा पदार्थ की मात्रा लगी होगी? तो आपको पता है फोम कैसा होता है भाई, पोरस होता है ना। पोरस मतलब ऐसा जिसके अंदर में क्या होता है, एयर गैप्स होते हैं, होल्स होते हैं। और अगर हम लोहा की बात करते हैं तो ये हाईली डेंस होता है, मतलब ये सघन होता है, घनत्व तो ज्यादा होता है। अगर इसका घनत्व तो ज्यादा है लोहे का, अल्टीमेटली इसको बनाने में लगने वाले मटेरियल्स जो यूज हुए हैं, पदार्थ की मात्रा वो लोहे में ज्यादा होगी। और फोम की जब हम बात करेंगे तो फोम में पदार्थ की मात्रा कम प्रयोग में आई होगी क्योंकि ये खोखला है। ठीक है, तो बात समझ में आ रही है। लोहा है मतलब सघन है, डेंस है, पदार्थ की मात्रा ज्यादा यूज होगी। यानी अगर मैं कहता हूं तो ये इसमें पदार्थ की मात्रा यानी इसका द्रव्यमान जो होने वाला है ज्यादा, और इसका जो द्रव्यमान होने वाला है वो कंपैरेटिवली कम। चलो भैया डेफिनेशन लो ना, किसी वस्तु में निहित पदार्थ की मात्रा को ही उसका द्रव्यमान कहते हैं, है ना। निहित पदार्थ की मात्रा मतलब जिससे बना है भैया, अगर ये फोम है तो फोम के पार्टिकल्स होंगे ना जिससे मिलकर के बना होगा, ये बहुत कम संख्या में यूज करके इतना बड़ा सा फोम बनेगा, जबकि सेम डायमेंशन का लोहा इतने कम में नहीं बनेगा, इसमें मटेरियल यूज ज्यादा हो जाएगा। तो लो भैया आ गए अगली लाइन पे कि ये दो प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार है जड़त्वीय द्रव्यमान और दूसरा तरीका है गुरुत्वीय द्रव्यमान। जड़त्वीय द्रव्यमान और गुरुत्वीय द्रव्यमान है क्या?
तो जड़त्वीय द्रव्यमान मतलब द्रव्यमान जड़त्व का ही तो माप है, इनर्शिया का ही मेजरमेंट है भैया द्रव्यमान। और दूसरी तरफ कहते हैं कि यही द्रव्यमान जो है वो गुरुत्वीय बल का भी माप है। कैसे कैसे बातें कर लेते हो भाई। तो आ जाओ हम करते हैं जरा एक एक करके चर्चा। जड़त्वीय द्रव्यमान की जब मैं चर्चा करूंगा, जड़त्व इनर्शिया का मतलब क्या होता है, तो आपको पता है इनर्शिया का मतलब होता है कि it is the tendency to oppose the change of state, मतलब कि ये अपने स्थिति में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है। अब स्थिति में होने वाला परिवर्तन क्या है भाई, तो मैं कहता हूं अगर कोई रेस्ट पे है ना, रुका हुआ है ना, रखा हुआ है ना, उस पे आप बल लगाओगे तो वो कहेगा ना मैंने अपनी स्थिति नहीं बदलनी, मैं आना गत्यावस्था में आना ही नहीं है भैया, जिस स्टेट में हूं उसी में रहूंगा। ठीक उसी प्रकार अगर कोई चल रहा होगा ना, गत्यावस्था में होगा, उसके ऊपर आप फोर्स लगाओगे ना ना भैया रुको तो जरा ठहरो, बोलेगा नहीं मैं गत्यावस्था में हूं, मैं गत्यावस्था में ही रहूंगा, मुझे तो जाने दो। मतलब ये हर ऑब्जेक्ट की टेंडेंसी होती है जिसके कारण वो अपने अंदर होने वाले परिवर्तन का विरोध करता है, और यह विरोध डिपेंड करता है लगाए गए बल के ऊपर, यह डिपेंड करता है उस पदार्थ के द्रव्यमान के ऊपर। बेसिकली वो जो पदार्थ है जो अपोज कर रहा है उसके द्रव्यमान के ऊपर डिपेंड करता है। मतलब अगर ज्यादा बल अपोज हो रहा है यानी ज्यादा द्रव्यमान है, कम बल अपोज हो रहा है यानी कम द्रव्यमान है। इसी को तो कहते हैं हल्की वस्तु हो तो आप इजीली उसको गत्यावस्था में ला दोगे, और भारी सा पत्थर हो तो उसको जल्दी नहीं लाओगे। अब भारी पत्थर का मतलब क्या कहना चाह रहे हो भाई, तो मैं कह रहा हूं कि बड़ा पत्थर है, ज्यादा द्रव्यमान है, ज्यादा द्रव्यमान है तो वो ज्यादा फोर्स को अपोज करने वाला है, जल्दी अपनी स्थिति बदलने वाला नहीं है। हो गई बात। उसी तरह दूसरी तरफ कौन है, गुरुत्वीय द्रव्यमान। गुरुत्वीय द्रव्यमान मतलब हम एक तरीके से द्रव्यमान ऐसे भी कंसीडर करते हैं कि पृथ्वी हमें जिस अमाउंट ऑफ फोर्स से खींचती है उसके भी प्रोपोर्शनली हमारा द्रव्यमान होता है, ठीक है ना, उसको हम गुरुत्वीय द्रव्यमान कहते हैं। तो चलिए ना एक एक करके चर्चा करें, एक एक करके इंडिविजुअल इंडिविजुअल अलग अलग कर दो भैया समझना हो तो। आओ चलते हैं जड़त्वीय द्रव्यमान पे। तो इनर्शिया जैसा कि आपको पता चल चुका है, जड़त्व आपको पता चल चुका है कि ये न्यूटन सेकेंड लॉ के जरिए एक्सप्लेनेबल है। न्यूटन सेकेंड लॉ क्या कहते हैं भैया, तो न्यूटन सेकेंड लॉ, न्यूटन के द्वितीय नियम से, तो न्यूटन के द्वितीय नियम से कहते हैं कि भैया F is equals to होता है M A. Can we written as this M as a M I into A? लिख देता हूं भाई, एम आई मैंने अपनी मर्जी से लिखा है और इसको मैं कह रहा हूं जड़त्वीय द्रव्यमान। क्या कह रहा हूं इसको, जड़त्वीय द्रव्यमान, इसलिए इसको एम आई कर लिया। आई मतलब इनर्शियल मास।
ठीक है, ये हो गया एम आई। तो मैं कहता हूं कि मुझे एम आई बताओ ना भाई क्या होता है, तो एम आई होता है एफ अपॉन में ए। एम आई क्या होता है? एफ अपॉन में ए। एफ कौन है? तो एफ है लगाया गया बल, और ए कौन है? त्वरण। तो मैं कहता हूं कि एक ऑब्जेक्ट है, कैसे नापोगे भैया इस वस्तु का द्रव्यमान, इस वस्तु का जड़त्वीय द्रव्यमान कैसे नापेंगे हम? तो इस वस्तु का जड़त्वीय द्रव्यमान नापने के लिए मैंने लगाना इसके ऊपर क्या, एक एफ अमाउंट का फोर्स, जिसके कारण मैं कहूंगा कि इसमें ए त्वरण उत्पन्न हो गया। तो ए त्वरण उत्पन्न होने के लिए लगाया गया बल अपॉन में उत्पन्न त्वरण, इन दोनों का ही जो अनुपात होगा, किसका, बल और त्वरण का, लगाए गए बल और त्वरण का जो अनुपात होगा, इसी से मेजर करता हूं किसको, एमआई को। मतलब मैं कह सकता हूं एमआई के मापन के लिए बल तथा त्वरण का अनुपात ज्ञात करते हैं। नो डाउट थोड़ा सा टिपिकल काम है कौन सा, इनर्शियल मास कैलकुलेट करना, क्योंकि मुझे फोर्स कैलकुलेट करना पड़ेगा, मुझे एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना पड़ेगा, उसको डिवाइड करूंगा फोर्स को जब एक्सेलरेशन से, then I will get MI, mass of inertial mass कह लो। तो क्या कहना, देखिए ना, जो मैंने अभी आपसे बात करी कि द्रव्यमान जो है, जड़त्वीय द्रव्यमान किसी वस्तु के जड़त्व की माप है, इनर्शिया की माप है। जड़त्वीय द्रव्यमान न्यूटन के गति के द्वितीय नियम से परिभाषित हो सकता है। Second law can be explain जो है हमारा इनर्शियल मास। तो यहां पे कह रहा हूं मैं न्यूटन के द्वितीय नियम से F इक्वल्स टू कितना भैया, M I A. M I मतलब एफ अपॉन ए, बल बटा में त्वरण, यानी बल और त्वरण का जो अनुपात होगा किसी पिंड के लिए उसी को हम कहते हैं क्या भाई, इनर्शियल मास। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसकी कुछ विशेषताओं की बात कर लेते हैं। क्या है भाई, तो मेरे पास जो आया है मैं उसको लिख तो लूं। कुछ बातें आई हैं हमारे पास। एक तो आया है M I equals to F upon A. एक और मैं टर्म कहूं तो एफ इक्वल्स टू मैं क्या लिख सकता हूं, F equals to M A होता है, है ना। तो ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, एफ अपॉन एम आई। तो जड़त्वीय द्रव्यमान तो हो गया बल बटा में त्वरण, बोलोगे इसमें कोई नई बात नहीं। ये है बल बटा में जड़त्वीय द्रव्यमान। आपको कुछ चीज सिखाना चाहता हूं। मैं कहता हूं कि ये सेकेंड लाइन को अगर आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको प्राप्त होता, यदि एफ नियत हो, एफ कैसा हो जाए, नियत कर दो, तो ए प्रोपोर्शनल टू कौन है, वन अपॉन एम आई। त्वरण व्युत्क्रमानुपाती है हमारे जड़त्वीय द्रव्यमान के, त्वरण जो है व्युत्क्रमानुपाती है किसके, जड़त्वीय द्रव्यमान के। इससे क्या कहना चाह रहा हूं मैं, तो भाई मैं बस इतनी सी बात कह रहा हूं कि ये एक हल्का सा पत्थर है और ये एक भारी सा पत्थर है। अच्छा, आप बोलोगे एक गोल बना लिया, लो आड़ा टेढ़ा ही बनाता हूं। एक ये, एक ये वाला पहला वाला जो पत्थर है और दूसरा वाला पत्थर है, दोनों पत्थरों में अगर आप देखते हैं तो ये पहले वाला पत्थर और ये दूसरा पत्थर, पहले वाले पत्थर का जो जड़त्वीय द्रव्यमान है वो कम है, दूसरे वाले पत्थर का जड़त्वीय द्रव्यमान ज्यादा है, तो इसको त्वरण उत्पन्न करने में इसमें ज्यादा बल लगानी पड़ेगी और इसमें त्वरण उत्पन्न करने के लिए कम फोर्स लगाना पड़ेगा, कम बल लगाना पड़ेगा। यह भी पॉइंट क्लियर होगा। इसीलिए तो कहते हैं कि बहुत भारी पत्थर हो तो मैं ऐसा बल लगा करके उस पत्थर को अकेले नहीं लुढ़का सकता, लेकिन अगर हल्का पत्थर हो तो मैं कर सकता हूं ऐसा। मैं क्या बोलता हूं कि एक बिल्डिंग है, उसका इनर्शिया तो खूब सारा होगा भाई, खूब सारे फोर्स लगा रहा हो, वो सारे के सारे फोर्सेस अपोज कर दे रही है। इनर्शिया मतलब अपोजिशन ऑफ फोर्स ही है, तो उसने क्या किया, पूरे के पूरे फोर्सेस अपोज कर दिया। लेकिन, लेकिन अब भाई बहुत सारे लोग मिलकर के उसके ऊपर फोर्स लगाना शुरू करेंगे तो मे बी दीवार गिर जाए, या फिर यूं कह लूं कि भैया एक है ना ट्रक है, वो अपनी जगह पे खड़ी है, चल ही नहीं पा रही, अब मैं अकेला जाके धक्का मारू वो चल पाएगी क्या? नहीं। जबकि एक साइकिल होती मैं उसको धक्का मारता चल देती। तो कुल मिला के पॉइंट समझ में आ रहा है कि अगर हल्का है, हल्का कहने का मतलब क्या है भाई, जड़त्वीय द्रव्यमान अगर किसी का कम है, जड़त्वीय द्रव्यमान कम होना मतलब वो कम फोर्स अपोज कर रहा है, तो उसमें आप चेंजेस इजीली ला देते हो। और अगर वो ज्यादा फोर्सेस को अपोज कर रहा है, ज्यादा बल को अपोज कर दे रहा है, तो उसको आपको चेंज करने के लिए अमाउंट ऑफ फोर्स आपके बल के मान को बढ़ाना पड़ता है। तो यहां पे पिक्चर क्लियर हो जाती है कि A inversely proportional to M I and दूसरा एम आई कौन है भैया, अगर इनर्शियल मास है तो ये है रेशियो है हमारे किसका, बल और त्वरण का। क्या है, त्वरण, बल और त्वरण का ये रेशियो है, अनुपात है। तो चलिए अब इनकी कुछ विशेषताएं पढ़ते हैं, क्या क्या है इनकी विशेषताएं। तो सबसे पहली विशेषता है कि किसी वस्तु का जड़त्वीय द्रव्यमान उसके समीप स्थित अन्य वस्तुओं से अप्रभावित रहता है। मतलब ये एक वस्तु और इसके बाजू में एक और वस्तु है, तो इस वस्तु का जड़त्वीय द्रव्यमान दूसरे वाले वस्तु से कोई लेन देन नहीं है भैया, या सेकंड के जड़त्वीय द्रव्यमान को पहले वाले से कोई लेन देन नहीं है। ये कुछ वैसा है कि अपन कहते हैं ना, एक बड़ी कॉमन सी लाइन है कि खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है। अब ये होता होगा खरबूजे में रंग बदलते समय, यहां नहीं है कि द्रव्यमान को देख करके दूसरा द्रव्यमान रंग बदलेगा ना। ये भारी पत्थर है तो भैया ये अपना दबदबा दिखाएगा, इसके ऊपर ज्यादा फोर्स लगाओगे तभी अपनी स्थिति चेंज करेगा। लेकिन ये हल्का है, मतलब इसका इनर्शियल मास कम है, तो इसमें कम फोर्स लगा करके भी इसमें एक्सेलरेशन गेन की जा सकती है। मतलब दूसरे पिंड से इसका कोई लेन देन नहीं है, कुछ भी लेन देन नहीं है। ठीक, जड़त्वीय द्रव्यमान वस्तु की आकृति, आकार, अवस्था पर निर्भर नहीं करती। जड़त्वीय द्रव्यमान को इसकी आकृति, इसकी अवस्था, इन सब चीजों से कोई लेन देन नहीं है। इसकी अवस्था मतलब रेस्ट में है, मोशन में, इसे कोई लेन देन नहीं। इसका आकार कैसा भाई, मैंने जैसा अभी गोलियां बनाया था और हटा दिया था, नहीं तो आपको तुरंत समझ, अच्छा गोल बनाया हो तो वो तो जल्दी जल्दी चलेगा, तो भाई जरूरी नहीं है, इन सब चीजों से कोई लेन देन नहीं है। अब गोल ही तो था, ट्रक का पहिया लगा रहा था, फोर्स कहां चल रही थी, नहीं चल रही थी। तो मतलब इसको इनर्शियल मास को कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि भैया उसका शेप कैसा है, है ना, उसकी आकृति कैसी है और उसकी अवस्था कैसी है, इसे कोई लेन देन नहीं है। ठीक, जब कोई वस्तुएं एक साथ रखी जाती हैं तो संयुक्त जड़त्वीय द्रव्यमान प्रत्येक वस्तु के जड़त्वीय द्रव्यमान के योगफल के तुल्य होता है। जब कई वस्तुओं को एक साथ रख दिया जाए संयुक्त रूप से, तो हर एक वस्तु का जो जड़त्वीय द्रव्यमान होगा, है ना, उसी के योगफल के बराबर होगा टोटल समतुल्य। क्या कहना चाहता हूं भाई, एक ट्रक है, उस ट्रक में खूब सारे लोग हम बैठ गए, तो हम सबका जड़त्वीय द्रव्यमान ऐड होकर के पूरे ट्रक का जड़त्वीय द्रव्यमान आने वाला है ना। समझ में आ गई बात क्या भाई? मैं कहता हूं कि एक ऐसा खाली ट्रॉली है, इसका जड़त्वीय द्रव्यमान जितना भी रहा होगा, अगर इसके अंदर में कुछ बॉक्सेस रखना शुरू कर दिया, कुछ बॉक्सेस रख दिया, तो इन सभी बॉक्सेस का अपना अपना जड़त्वीय द्रव्यमान होगा। इन सभी के ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और ये कार्ट था, ये फिफ्थ मान लीजिए, तो ये पूरा जो होगा जड़त्वीय द्रव्यमान वो किसके बराबर हो जाएगा भाई? तो M I one, M one I plus M two I plus M three I plus M four I plus M five I, मतलब इन सभी के इनर्शियल मासेस के समीशन के बराबर होगा total inertial mass M I, है ना। एम आई जो है टोटल इनर्शियल मास जो होगा इस पूरे का पूरे का उन सभी इंडिविजुअल इंडिविजुअल के इनर्शियल मासेस के समीशन के बराबर होगा। कब? जब ये एक समान रूप में, मतलब एक ही कंटेनर के अंदर रखे हो, यानी सभी संयुक्त रूप से रखे हो, कंबाइन रखे होंगे तब। अदरवाइज ये पांच लोग तो थे, एक छठवां द्रव्यमान यहां पर रखा हुआ है, तो इस छठवें का इसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं है, कोई लेन देन नहीं है इसको, छठवें का कोई भी इंपैक्ट इसके ऊपर नहीं मिलेगा, क्योंकि फर्स्ट, फर्स्ट वाली लाइन को देखिए ना कि उसके समीप स्थित अन्य वस्तुओं से अप्रभावित रहता है, इसका कोई प्रभाव नहीं होता। चलिए आगे देखते हैं, फोर्थ पॉइंट पे आते हैं। यहां पे कहना है कि यदि वस्तु का वेग प्रकाश के वेग के तुलनीय हो तो, यदि वस्तु का जो वेग है वो प्रकाश के वेग के तुलनीय है, मतलब कि प्रकाश का वेग कितना होता है भैया? तो बोले प्रकाश जितनी तेज चलेगा उसका वेग हो गया। अरे ना भैया, लाइट की बात कर रहे हैं, प्रकाश का वेग, हम ज्योति की बात नहीं कर रहे, प्रकाश का वेग मतलब सी से डिनोट करते हैं। Three into ten to the power eight metre per second की अगर मैं बात कर रहा हूं तो मैं क्या कह रहा हूं कि यदि वस्तु का वेग प्रकाश के वेग तुलनीय हो, मतलब वस्तु कितने से गति कर रहा हो भाई, तो वो three into ten to the power eight metre per second से अगर गमन कर रहा हो, ठीक है, तो जड़त्वीय द्रव्यमान वस्तु के वेग के साथ निम्न समीकरण के अनुसार परिवर्तित हो जाती है। मतलब वस्तु का जो द्रव्यमान है वो बदल जाता है। मतलब एक पॉइंट समझ में आ रहा है कि जो जड़त्वीय द्रव्यमान है वो परिवर्तनीय है। ये बहुत अच्छी और बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कहानी है। ये सिर्फ 11th में नहीं भैया, 12th में भी ये आने वाली है। बेसिक प्रॉपर्टी हमारे यूनिवर्स में सिर्फ दो ही चीजों की है, एक है मास मतलब मैटर और दूसरी है एनर्जी मतलब चार्ज। मतलब मास यानी इनर्शिया जिसकी हम बात कर रहे हैं, मास और चार्ज, ये दो ही बेसिक प्रॉपर्टी है इस पूरे वर्ल्ड में। मतलब इसको और एक्सप्लेनेबल नहीं है, और इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, और इसको एलेबोरेट नहीं किया जा सकता। कौन कौन भाई? तो एक है हमारा क्या, एक है हमारा चार्ज और दूसरा है मास। हम इसको कहते हैं कि फंडामेंटल यूनिट्स है, मूलभूत आ, आ, कह सकते हैं, ये मूलभूत सिद्धांत है हमारा। इसके पूर्व में हम कुछ नहीं बताते, तो मैं इसलिए बोल रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जैसे कि हम बात करते हैं कि मास हमेशा कांस्टेंट रहता है, मास बदलने वाला नहीं है, मास कभी चेंज नहीं होता। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं कि मास वस्तु के वेग के साथ चेंज हो जाता है। आप बोलोगे ऐसे कैसे? तो जरा देखिए ना, मास जो होता है वो होता है एक formula M naught upon under root of one minus V square upon C square. क्या है ये समीकरण? तो एम नॉट है हमारा इनिशियल मास, प्रारंभिक द्रव्यमान एम नॉट. अच्छा अलग अलग से ही लिख दे रहा हूं क्योंकि वो काफी लेंदी दिखने लगेगा अदरवाइज फार्मूला। एम नॉट मतलब क्या है भाई? तो प्रारंभिक द्रव्यमान। अब ये जो द्र-, जो द्रव्यमान है ये मोशन कर रहा है, ये मूव कर रहा है किस वेलोसिटी से भाई? तो स्पीड ऑफ लाइट, मतलब v जो है ये है पिंड का वेग या फिर वही द्रव्यमान का वेग, और c जो है वो है प्रकाश की चाल। M जो है, m जो है वो है परिवर्तित द्रव्यमान। उसको क्या कहूंगा, ये कौन है? परिवर्तित द्रव्यमान, जो चेंज हो गई द्रव्यमान। तो मैं कहता हूं अगर एक पार्टिकल, एक छोटा सा पार्टिकल, इसकी वेलोसिटी बराबर हो जाए किसके? स्पीड ऑफ लाइट। इसकी वेलोसिटी किसके बराबर हो जाए? Speed of light. क्या कह रहे हैं भाई? यदि वस्तु का वेग प्रकाश के वेग के तुलनीय हो, तुलनीय हो, कंपैटिबल हो, बराबर हो, या फिर उसके आसपास की भी वैल्यू रखता हो, तो जड़त्वीय द्रव्यमान वस्तु के वेग के साथ में चेंज हो जाता है। ये जो जड़त्वीय द्रव्यमान है, ये जो परिवर्तित द्रव्यमान लिख रहा हूं, ये अल्टीमेटली कौन सा द्रव्यमान है? जड़त्वीय द्रव्यमान। तो जड़त्वीय द्रव्यमान क्या हो जाने वाला है? चेंज हो जाने वाला है, यानी m equals to m naught upon under root of one minus v square upon c square. अच्छा नीचे लिखा था, ओके फाइन।
एम नॉट मतलब वस्तु का विराम में द्रव्यमान, जो प्रारंभिक द्रव्यमान कह रहे हैं जब रुका हुआ था। वी मतलब वस्तु का वेग तथा सी मतलब प्रकाश का वेग। अगला पॉइंट आते हैं, इस पॉइंट को याद रखिएगा, ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट नहीं है, आज की दुनिया में सबसे ज्यादा यूटिलाइज होने वाला भी फॉर्मूला है कहीं ना कहीं, क्योंकि अभी हमको क्या जरूरत पड़ रही है भैया, अभी तक हम लोग जो भी काम कर पाते हैं हम सिर्फ और सिर्फ सिग्नल ट्रांसफर कर पा रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, डेटा ट्रांसफर कर पा रहे हैं हम एक जगह से दूसरी जगह। अगर आप ऐसा यकीन मानो कि आपके घर पे कोई ऐसी ऑब्जेक्ट होती और आपको आपके स्कूल में वो ऑब्जेक्ट चाहिए, तो घर में किसी ने प्रिंटर के अंदर उसको डाला या फिर एक मशीन है उसके अंदर डाला और वो ही सेम टू सेम चीज आपके ऑफिस में या फिर आपके स्कूल में प्रिंट होकर के मिल गई। आप बोलोगे हाँ होता तो है, एक पेज घर पे छूट गया, स्कैन किया, मेल कर दिया, यहां पे हमने प्रिंट कर लिया। कितना आसान लग रहा है ना आपको, लग रहा है हाँ इसमें क्या बड़ी बात हो गई भाई, उसने फोटो खींचा, यहां पर मैंने मेल किया, प्रिंट किया, अरे फालतू बात है, बहुत ईजी है। मैं क्या बोलता हूं कि आपका जो बैग है या फिर आपका जो टिफिन है, एज it is tiffin घर पे छोड़ करके अपन आ गए। अब वो टिफिन पूरा का पूरा बिना किसी के लाए, कोई भैया कार में रख करके या फिर गाड़ी पर रख करके ले आकर के आपको स्कूल में दे जाए, ना ना ऐसा नहीं। मैं क्या बोल रहा हूं, एक ऐसा मशीन है जिसके अंदर पूरी की पूरी टिफिन मैंने डाल दी और स्कूल में एक ऐसा मशीन है जिससे कि वो प्रिंट के रूप में बाहर निकला है। आप बोलोगे अरे ये तो विचित्र बात कर रहे हो, ऐसा होता है क्या कहीं? अरे भैया होगा, just understand the power of science. आगे चल करके ये भी होगा, ये भी करेंगे। ये जो आप देख रहे हो ना, हम इसमें मास ट्रांसफर ही तो कर रहे हैं, मास को एक जगह से दूसरी जगह भेज रहे हैं, लेकिन जैसे ही मैंने मास को एक जगह से दूसरी जगह भेजा, मैंने देखा उसका इनर्शियल मास चेंज हो गया, उसका जो इनर्शियल द्रव्यमान है वो चेंज हो गया, कांस्टेंट रहा ही नहीं। यहां से रोटियां भेजी थी, वहां पे पता चल रही कि रोटियां बची ही नहीं है ना, उसका मास खत्म हो गया, चेंज हो गया, व्हाटएवर। तो भैया अभी हमारी वहां तक खोज बाकी है, अभी हम आपकी जनरेशन और आपके आने वाली जनरेशन जरूर इसके बारे में और खोज करेगी, है ना। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारी physics, हमारी साइंस इतनी मजेदार है, इतनी इंटरेस्टिंग है, इतना मजा आता है इसके अंदर। क्यों मजा आता है इसके अंदर? इसी वजह से मजा आता है इसके अंदर, क्योंकि यहां पर अनंत संभावनाएं हैं। आप जो सोचोगे वो होगा, आप सिर्फ सोच लो। आज से कुछ समय पहले तक यह भी नहीं सोचा जाता था कि भैया कोई वीडियो कॉल पे घर पे कुछ काम कर रहा है वो यहां पर मेरे को दिखने वाला है, लेकिन आज तो पॉसिबल है ना। आप नॉर्मली कहते हो हाँ वीडियो कॉल कर लो। अब वीडियो कॉल कितना इजी लग रहा है आपको कि इजीली वहां पे जो एक्टिविटी हो रही है यहां बैठ के देख रहे हैं। आप सोचो आज से तीस साल पहले कोई ऐसा कहता है कि भैया यहां पे जो एक्टिविटी चल रही है मैं तो घर पे बैठ के देख लूंगा, है ना, आप यहां पे पढ़ाओ मैं घर पे बैठ के पढ़ लूंगा, आपने कैसा कैसा पढ़ा है। तो आज से तीस साल पहले अगर आप सोचते तो कहते हैं अरे क्या ही बेवकूफी है, जो वहां पे घटनाक्रम घटित तो हो चुका वो मैं यहां पे कैसे देख सकता हूं, उसके लिए तो वहां खड़े रहना पड़ेगा ना। लेकिन आज आपको पॉसिबल है, ये बहुत ईजी है कि भैया जो घटनाक्रम आज यहां पे चल रहा है ये सेम चीज आपके पास में स्टोर्ड है, कभी भी देख सकते हो। घटनाक्रम आज घटित हो रही है, अभी ये वाला जीवन मैं जी रहा हूं पढ़ाने वाला, और ये पढ़ाते हुए मुझे आप कभी भी देख सकते हो। आपके लिए अब लग रहा है इट्स क्वाइट इजी, इसमें क्या टफ है, लेकिन आज से तीस साल पहले जाकर के सोचो तो ये टफ था।
उसी तरीके से मैं क्या बोलता हूं, ये जो ट्रांसफर ऑफ मास है, जब मास एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है, अगर वो स्पीड ऑफ लाइट को मैच कर रहा होगा तो मास चेंज हो जाता है। मास जो होता है क्या हो जाएगा भाई, चेंज हो जाएगा। किस रेशियो के अकॉर्डिंग, तो ये m equals to m naught upon under root of one minus v square upon c square के रेशियो से चेंज हो जाएगा। चलिए, जड़त्वीय द्रव्यमान की माप है ना, जड़त्वीय तुला से की जाती है। जड़त्वीय द्रव्यमान की जो माप है उसके लिए जो तुला होता है, जो वेट, जो आ, मास आ, कह सकते हो मेजर करने वाला, वो क्या मेजर करता है, तो वो ऑब्वियस सी बात है वो फोर्स मेजर करता है। वो क्या मेजर करता है भैया, तो वो एक्सेलरेशन मेजर करता है और वो इनर्शियल मास निकाल करके देता है। एक छोटी सी बात और मुझे करनी है यहां पर, अगर ये वी सी के बराबर हो गया, अगर ये वी सी के बराबर हो गया, अगर ये वी और सी के बराबर अगर हो जाए तो आपको जो वहां पर मैंने लिखा है वी और सी ये दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाए तो ये तो कैंसिल होकर के कितना हो जाएगा वन, वन माइनस वन कितना हो गया जीरो, तो ये तो इनफाइनाइट की तरफ बढ़ जाएगा, तो ये कभी होगा नहीं, ये कभी होने वाला नहीं है, है ना। ये जो मैंने लिखा हुआ है ना, ये v इक्वल्स टू सी, ये होना चाहता है, ये होना चाहता है, लेकिन ये कभी होगा नहीं, ठीक है ना। इसके इक्विवेलेंट रहेगा, इसके तुल्य रहेगा, समतुल्य रहेगा, बस। ये आपको आखिरी पॉइंट पे क्लियर कि जड़त्वीय द्रव्यमान जो है इसका माप जड़त्वीय तुला से करते हैं। चलिए अब हम बढ़ते हैं किसकी तरफ, गुरुत्वीय द्रव्यमान की तरफ। जड़त्वीय द्रव्यमान के बारे में इंफॉर्मेशन मिल गई कि ये इनर्शिया है, ये क्या है भाई, ये किसी वस्तु द्वारा किया जाने वाला अपोज है, ये विरोध है। अब मैं बात करता हूं गुरुत्वीय द्रव्यमान के। तो गुरुत्वीय द्रव्यमान साफ सुथरी लाइन में अगर सुने तो मैं कहता हूं जिस अमाउंट ऑफ फोर्स से कोई ऑब्जेक्ट को पृथ्वी अपनी सतह की तरफ खींचती है तब उसके ऊपर जो गुरुत्वाकर्षण बल लगता है वहां से मिलने वाला है मुझे क्या भाई, तो गुरुत्वीय द्रव्यमान मुझे मिलने वाला है। क्या होता है देखिए, गुरुत्वीय द्रव्यमान न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम से परिभाषित होता है। मान लीजिए पृथ्वी का द्रव्यमान m, त्रिज्या r है, इसकी सतह पर mg द्रव्यमान की कोई वस्तु रखी गई है, तब न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम से वस्तु पर लगने वाला गुरुत्वीय बल F इक्वल्स टू क्या हो जाएगा भाई, तो G M M G upon R square. ये गुरुत्वाकर्षण बल है, इसमें बहुत सारा एक्सप्लेनेशन मेरी रिक्वायर्ड है नहीं, क्योंकि अगर आप पूरी वीडियो फॉलो करते हुए आ रहे हैं तो अभी जस्ट ये चैप्टर के अंदर हम इसी की चर्चा कर रहे हैं भाई, ठीक। आगे अगर देखें तो किसी वस्तु के उस द्रव्यमान को जो यह निर्धारित करता है कि पृथ्वी उस पर कितना गुरुत्वीय बल आरोपित करेगी, गुरुत्वीय द्रव्यमान कहलाता है। क्या होगा, आइए यहीं पे बात कर लेते हैं। ये mg मेरा गुरुत्वीय द्रव्यमान है, तो अगर इसको लिखता हूं मैं G M M G which is equals to F R square, further which is equals to M G, है ना, एम जी, ये जो जी जो दिख रहा है ना ये सफिक्स में है ना, नहीं तो आप परेशान हो जाओ कि ये क्या लिख रहे हो, ये इसको सफिक्स में कर देता हूं।
ये चुटकू सा जी, ये जो ये जो जो दिख रहा है ये कैसा भी है, ये एक छोटू सा जी है। छोटू सा जी कहने का क्या मतलब है, सफिक्स में ये गुरुत्वीय द्रव्यमान को बता रहा है। तो ये क्या हो गया भाई, ये हो गया एफ आर स्क्वायर, ये एम जी को यहीं के यहीं छोड़ दिया तो ये किसके बराबर हो जाएगा, equals to F R square upon में जी एम। ये क्या हो जाएगा, एफ आर स्क्वायर अपॉन में जी एम, ठीक है। तो ये तो हो गई किसकी, एम जी की बात। मतलब यहां पर कह रहे हैं कि अगर इन सभी को कांस्टेंट कह लूं, किसको किसको, G M G M G मतलब 6.67 into ten to the power minus eleven newton metre square per KG square. ये हो गई क्या भाई, ये हो गई जी, मतलब ये इसको और क्या कहते हैं, इसको कहते हैं सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक। और इसी तरीके से यहां पर जो आपको दिख रहा है कैपिटल एम, तो ये पृथ्वी का द्रव्यमान, और इसी तरीके से आर की बात करें तो पृथ्वी की त्रिज्या, ठीक है ना, ठीक, चौसठ हजार किलोमीटर करीब करीब। अब ये सबको उठा करके अगर देखेंगे तो ये F R square G M, तो आर जी एम ये सब कौन हो गए, कांस्टेंट। मैं कहता हूं R square upon G M, ये सब कैसे हैं, ये सब नियतांक हैं, ये सब कांस्टेंट हैं। तो आपको क्या दिखा, M G proportional to F, मतलब गुरुत्वीय द्रव्यमान उस पिंड पर लगाए गए गुरुत्वीय बल के समानुपाती होता है। ये यही बात हुई, गुरुत्वीय द्रव्यमान पिंड पर लगाए गए बल के समानुपाती होती है। लगाया गया बल वो भी कौन सा, गुरुत्वीय बल। ये बल कौन सा भाई, गुरुत्वीय बल। इसीलिए तो कहते हैं ना कि अगर मान लीजिए मैं पृथ्वी पर हूं तो पृथ्वी पर यह लगाया गया जो बल होगा, जो गुरुत्वीय बल होगा वो ज्यादा होगा, तो पृथ्वी पर मेरा गुरुत्वीय द्रव्यमान ज्यादा होगा एज कंपेयर टू मून। चांद पे अगर मैं जाता हूं तो वहां पर उसके द्वारा लगाया गया गुरुत्वीय बल, किसके द्वारा, चांद के द्वारा लगाया गया गुरुत्वीय बल कंपैरेटिवली कम होता है पृथ्वी की तुलना में। तो चांद द्वारा गुरुत्वीय बल अगर ज्यादा लगाया जा, सॉरी कम लगाया जा रहा है, तो वहां पर मेरे गुरुत्वीय द्रव्यमान का मान भी क्या होगा, कम होगा। जबकि पृथ्वी पर गुरुत्वीय द्रव्यमान ज्यादा लगाया जा रहा है, इसलिए यहां पर, यहां पर गुरुत्वीय बल कहूंगा कि भैया यहां पर ज्यादा अप्लाई हो रहा है। मतलब क्लियर हो गई, गुरुत्वीय बल का मान जहां पर ज्यादा वहां पर गुरुत्वीय द्रव्यमान ज्यादा, गुरुत्वीय बल का मान जहां पर कम वहां पर गुरुत्वीय द्रव्यमान का मान कम। तो पॉइंट क्लियर हो गई कि किसी वस्तु के उस द्रव्यमान को जो यह निर्धारित करता है कि पृथ्वी उस पर कितना गुरुत्वीय बल आरोपित करेगी, गुरुत्वीय द्रव्यमान कहलाता है। गुरुत्वीय द्रव्यमान क्या है? यह बल जो कि पृथ्वी द्वारा लगाया जा रहा है उस पिंड पे। तो इस पॉइंट को चाहेंगे तो आप नोट डाउन कर सकते हैं कि भैया mg जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है? F के। ठीक है, तो ये होती है हमारी गुरुत्वीय द्रव्यमान। अब चलते हैं हम आगे की तरफ। आगे मैं कह रहा हूं कि गुरुत्वीय और जड़त्वीय द्रव्यमान में कंपैरिजन क्या है, कैसे इनको तुलना कर सकते हैं, क्या है दोनों के बीच में रिलेशन, चलिए फटाफट फाइंड आउट करते हैं। तो देखिए ना भाई, मैं कहता हूं कि जो हमारा जड़त्वीय द्रव्यमान था वो क्या था, तो इनर्शिया का माप, जड़त्व का माप, मतलब आपने बल लगाया और उसने कर दिया विरोध, इसी को कैलकुलेट कर रहे थे कि उसमें आपने जो त्वरण उत्पन्न किया है, है ना, एम आई जो आपने फाइंड आउट किया है वो एफ अपॉन ए के बराबर है, मतलब वस्तु के अंदर आपने बल लगाया और उसमें होने वाले त्वरण की माप आपने कैलकुलेट करी। दूसरी तरफ मैंने कहा कि जो एम जी आप कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, ये किसके बराबर हो जाएगा भाई, तो ये R square upon G M times of F के बराबर। नो डाउट इसको मैंने कांस्टेंट कह लिया, लेकिन ये दोनों में रिलेशनशिप क्या है, आखिर दोनों में संबंध क्या है, तो मैं यहां पर इनके संबंध फाइंड आउट करके देता हूं। मैं कहता हूं दोनों में संबंध निकालना है, ठीक है ना, तो इसको लिखते हैं। देखिए एम आई और एम जी दोनों के लिए अगर आप फोर्सेस को लिखेंगे तो F इक्वल्स टू क्या है भाई, तो M I times of A है। F इक्वल्स टू क्या है, ये M I times of A है, और नीचे F इक्वल्स टू क्या है भाई, तो ये है जी एम एम जी, इसको सफिक्स में जी मानिएगा नहीं तो वो फॉर्मूले का जी समझ लें, अपॉन में आर स्क्वायर. ये है हमारा जड़त्वीय बल और ये है हमारा गुरुत्वीय बल। ये दोनों ही बल का माप है, मतलब दोनों ही एफ है, यानी ये दोनों ही एफ को क्या कर दो, मैं इक्वल कर देता हूं, बराबर कर दिया, दोनों ही फोर्सेस बराबर हो गए। मतलब मैं कहता हूं अतः G M M G upon R square which is equals to, एक काम करो छुटकू वाले को पहले लिख लो, M I A equals to G M M G upon में आर स्क्वायर, ठीक है ना। क्या करना है आपको, तो दोनों तरफ से मेरे को निकालना है रिलेशन, तो मैं निकालता हूं M I upon M G, चलेगा। ये एम आई यही था, एम जी को नीचे ले आता हूं तो ये बचेगा G M G M upon A R square. क्या बचेगा? G M upon G M upon ये ए था उसको नीचे भेज दिया, क्या बचेगा? ए आर स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ पे सीधे सिंपली समझ में आता है कि भाई ये होता है हमारा क्या, एम आई और एम जी के बीच का और रेशियो। ठीक है, एम आई और एम जी के बीच का रेशियो। अगर मैं इसी को उधर ले जाता हूँ तो मैं कहता हूँ कि M I is equals to G M upon में A R square into M G. मतलब ऐसा कि यदि जी एम अपॉन में ए आर स्क्वायर को मैं मान लेता हूं के, एक कांस्टेंट से रिप्लेस कर देता हूं, एक नियतांक से रिप्लेस कर देता हूं, तो यहां पर क्या मिल जाएगा मुझे, एम आई जो होगा वो प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, एम जी के। मतलब एम आई का मतलब क्या हो गया भैया, तो ये हो गया मेरा जड़त्वीय द्रव्यमान, ये मेरा जड़त्वीय द्रव्यमान समानुपाती हो गया किसके, तो गुरुत्वीय द्रव्यमान के। जड़त्वीय द्रव्यमान समानुपाती हो गया किसके, गुरुत्वीय द्रव्यमान के। और कहीं अगर आपने इस के को वन मान लिया, यदि करके लिख देता हूँ, यदि के की वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई, तो फिर इस स्थिति में तो ये एम आई बराबर हो जाएगा किसके, एम जी के। मतलब इस कांस्टेंट का मान कहीं पर वन हो गया तो जो जड़त्वीय द्रव्यमान है वो बराबर हो जाएगा गुरुत्वीय द्रव्यमान के। अन्यथा हम ये कह के जरूर चलते हैं कि जो जड़त्वीय द्रव्यमान है वो समानुपाती है गुरुत्वीय द्रव्यमान के। तभी तो एक बात समझिए कि अभी तक आप जो भी चीजें खरीदने के लिए जाते हैं मार्केट में, तो आपको वो तौल के देता है क्या, वेट। और वेट जो होता है, जो भार होता है, उसको मैं इधर में लिखूं भार, तो भार वेट क्या होता है भैया, तो ये होता है एम इंटू जी। मतलब डब्ल्यू जो भार है ये क्या है, द्रव्यमान इंटू गुरुत्वीय त्वरण। क्या होता है, द्रव्यमान इंटू गुरुत्वीय त्वरण। तो यहाँ पे पॉइंट क्लियर होती है कि ये जो वेट है इसकी यूनिट, ये अल्टीमेटली क्या है, ये ये द्रव्यमान इंटू गुरुत्वीय त्वरण, मतलब इसके इसकी इकाई क्या हो जाएगी, इसकी इकाई की अगर आप बात करेंगे तो इसकी इकाई होती है न्यूटन। सब्जी वाला तो कभी न्यूटन में सामान तौल के नहीं देता, वो तो केजी में देता है। तो ऐसे कैसे हो सकता है भाई कि जब वेट होता है क्या न्यूटन में, सामने वाला वेट मेजर कर रहा है और मेरे को दे रहा है कि इसमें केजी में, वो कहता है भैया ये एक केजी फ्रूट्स हो गया ले जाओ, एक केजी वेजिटेबल हो गई ले जाओ, एक केजी पनीर हो गया भैया ले जाओ। कहने का मतलब क्या है, वो केजी में क्यों तोल रहा है? केजी में तोलने का मेन मकसद उसका यही है कि जड़त्वीय द्रव्यमान जो होता है, जो इनर्शियल मास जो है, वो समानुपाती है किसके? गुरुत्वीय द्रव्यमान के। और गुरुत्वीय द्रव्यमान क्या है? तो ये वह बल का माप है जिससे पृथ्वी किसी भी पिंड को अपनी ओर आकर्षित करती है। तो मतलब ये दोनों एक दूसरे के समानुपाती यानी एक दूसरे के इक्विवेलेंट ही हो गए ना, समतुल्य ही हो गए ना। तो अगर मैं गुरुत्वीय द्रव्यमान कंसीडर कर लूं, गुरुत्वीय द्रव्यमान फाइंड आउट कर लूं, तो वो जड़त्वीय द्रव्यमान के समानुपाती चलने वाला है। तो क्यों ना मैं गुरुत्वीय द्रव्यमान के टर्म में ही सारी चीजों की खरीद बिक्री लेन देन करना प्रारंभ कर दूं, क्योंकि मैं किसी को जड़त्वीय द्रव्यमान में तो कोई सामान बेचूंगा नहीं, बेचूंगा भी तो किसमें? गुरुत्वीय द्रव्यमान में, खरीदूंगा भी तो किसमें? गुरुत्वीय द्रव्यमान में। तो गुरुत्वीय द्रव्यमान ही कॉमन फैक्टर है, इजीली मेजरेबल है। जबकि अगर आप इनर्शियल मास की बात करते हैं तो ये इजीली मेजर नहीं की जा सकती, आसानी से इसका मापन नहीं किया जा सकता, इसका मान आसानी से मापित हो जाता है। तो चलिए ये पॉइंट, मतलब सॉरी, इसको आप स्क्रीनशॉट के फॉर्म में रख लीजिए, क्योंकि ये ही है इन दोनों के बीच में रिलेशन जो यहां पर बात कर रहे थे कि जड़त्वीय और गुरुत्वीय द्रव्यमान में क्या रिलेशन है, तो ये है रिलेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अगर बढ़ेंगे तो कह रहे हैं किसी वस्तु का जड़त्वीय द्रव्यमान उसके गुरुत्वीय द्रव्यमान के अनुक्रमानुपाती होता है। क्या है भाई? किसी वस्तु का जो जड़त्वीय द्रव्यमान होता है उसके गुरुत्वीय द्रव्यमान के अनुक्रमानुपाती होता है। यही तो हमने लिखा था कि एम आई समानुपाती किसके? एम जी के। एम आई समानुपाती किसके? एम जी के। जब इसको हटाते हैं तो M I which is equals to K times of M G, if K equals to one then ये एम आई किसके बराबर हो जाएगा भैया? ये एम जी के बराबर हो जाएगा। ये सफिक्स में है भाई, है ना, ये सफिक्स में, ठीक है। तो ये एम आई किसके बराबर हो गया जाएगा? एम जी के। मतलब अब मैं क्या कहना शुरू कर दूंगा, किसी वस्तु के जड़त्वीय द्रव्यमान और गुरुत्वीय द्रव्यमान तुल्य होते हैं। वस्तु के जड़त्वीय द्रव्यमान तुल्य है किसके? गुरुत्वीय द्रव्यमान के। ये जो दिख रहा है ये कौन है? ये जड़त्वीय द्रव्यमान है भाई, और ये कौन है? ये गुरुत्वीय द्रव्यमान है। लो हो गई बात खत्म, है ना। आइए चलिए एक काम करता हूं, इन दोनों के बीच में डिफरेंस देख लेते हैं, है ना। हमने सिमिलैरिटी देख ली, हम डिफरेंसेस भी देख लेते हैं। तो डिफरेंसेस क्या क्या है? तो सबसे पहले तो बात तो यह है कि ये किसी पिंड के जड़त्व का माप है, ये इनर्शियल मास है, और गुरुत्वीय द्रव्यमान तो मतलब क्या है? यह किसी वस्तु पर पृथ्वी द्वारा आरोपित गुरुत्वीय बल का माप है। ये क्या है? किसी पृथ्वी द्वारा जो गुरुत्वीय बल लगाया जाता है किसी पिंड के ऊपर, उसको कहते हैं हम क्या भाई? गुरुत्वीय द्रव्यमान। मतलब एक गुरुत्वीय बल का माप है और एक इनर्शिया जड़त्व का माप है। जड़त्व क्या होता है भाई? तो यह होता है कि अगर किसी पिंड पे आपने कोई बल लगाया तो वो आपके लगाए गए बल का विरोध करता है, मतलब अपने अंदर होने वाली स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है। दूसरा फैक्टर, तो जड़त्वीय द्रव्यमान का निर्धारण गति के द्वितीय नियम से किया जाता है। जो जड़त्वीय द्रव्यमान है इसका निर्धारण किससे करेंगे? तो गति के द्वितीय नियम से करेंगे। जबकि गुरुत्वीय द्रव्यमान का निर्धारण न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम से किया जाता है। मतलब इसकी अगर आप बात करते हैं तो F इक्वल्स टू किससे चलेंगे भाई, तो ma से चलेंगे, यहां पर MAI कह देता हूं। और इसके निर्धारण की बात करते हैं तो F equals to G M M G upon में आर स्क्वायर. यहां पर इसे mg से कैलकुलेट करके ले आते हैं। यह गुरुत्वाकर्षण का नियम कहलाता है न्यूटन का ही, और यह भी न्यूटन का ही है, लेकिन ये न्यूटन सेकेंड लॉ गति के लिए है और ये न्यूटन का लॉ जो है वो गुरुत्वाकर्षण के लिए है। अगला, इसकी माप जड़त्वीय तुला से की जाती है। इसकी मेजरमेंट किससे भाई, तो इनर्शियल तुला होती है, जड़त्वीय तुला होता है। ये कैसे कैलकुलेट होगी, तो इसकी कैलकुलेशन के लिए देखेंगे तो m equals to M I equals to आपको यहां पर करना होता है कैलकुलेट F अपॉन A। जबकि इसकी तुला कौन सी, स्प्रिंग, स्प्रिंग बैलेंस, ऐसी एक फिक्स पॉइंट से एक ऐसी स्प्रिंग लटकी होती है, यहां पर एक हुक बना होता है, ये पूरा ऐसा पैक होता है, है ना, और ये एक दृढ़ से यहां पर लटका होगा, इसके बीच में यहां पर रीडिंग्स डली होती है, आपको जो भार लटकाना है लटकाइए, mg इसके अंदर में नीचे की तरफ खींचेगा, उसी का मेजरमेंट, उसी का मापांक आप इस स्प्रिंग बैलेंस से निकाल पाते हैं। यहां पे जड़त्वीय द्रव्यमान की माप आसान नहीं होता है, जड़त्वीय द्रव्यमान इजी है ही नहीं भाई, ये देखिए ना, फोर्स और एक्सेलरेशन की कैलकुलेशन है, जबकि गुरुत्वीय द्रव्यमान का माप आसान है। आप तो ऐसे हुक पे इसको लटका दो, वो देखा होगा गैस सिलेंडर वाले लेकर के आते हैं, वो तुरंत से एक हुक पे लटका करके दिखा देते हैं कि भैया इतने किलो का है, तो वो इजीली आप वहां पे कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि वहां पे गुरुत्वीय बल की वजह से आप पूरे कैलकुलेशंस बना रहे हैं। ठीक है भाई, इजी लगा, आसान लगा। चलिए तो इस सेशन को करते हैं हम यहीं पर समाप्त, क्योंकि हमने जो टारगेट लिया था कि हमें इसमें सीखना है क्या inertial masses and gravitational masses, इन दोनों की बातें, इन दोनों की चर्चा हमने कर ली है। तो जैसे कि Magnet Brains हमेशा हमेशा से कमिटेड है भाई एक हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, एंड ये सारे ही कोर्सेज हम लेकर के आते हैं आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, आपकी बुक्स NCERT ही है, एंड आप ये पूरे कोर्स कंटेंट को फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं Magnet Brains से। साथ ही साथ अगर और इंप्रोवाइजेशन और इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक को फॉलो कीजिए एंड चेकआउट कर सकते हैं अपने लिए बुक्स एंड ई बुक्स जो कि एक्सक्लूसिवली Magnet Brains की टीम द्वारा आपके लिए डिजाइन की गई है और अब तो hindi medium में भी अवेलेबल है। तो जिस तरीके से आप कनेक्टेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे, ऐसे ही हमसे जुड़ सकते हैं हमारे social media platform that is Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर भी, जहां पर कोई आपके सजेशंस हो, कोई सुझाव हो, वो हम तक पहुंचा सकते हैं एंड हमारी तरफ से कोई नई इंफॉर्मेशन आती है वो फटाफट आप तक पहुंच सकती है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए भाई, क्योंकि उन्हें भी तो बताना है कि Magnet Brains Hindi लेकर के आते हैं क्वालिटी एजुकेशन एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अपने और अपने आसपास सबका बहुत सारा ख्याल रखिए। मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में कुछ और धमाकेदार टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।